नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है arpit और आज के इस वीडियो के अंदर हम Physical Education की 10th unit training in sports को पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहिएगा इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत ही कमाल धमाल क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने वाले हैं जिनके एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से इस चैप्टर को पढ़ने वाले हैं और साथ ही यार हम इमेजेस के माध्यम से इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो बहुत ही आसानी से हमें समझ में आ जाएगा। साथ ही हम previous year question, Sample paper question, practice papers और क्वेश्चन बैंक के कुछ क्वेश्चंस, केस स्टडीज़ और भी बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पर करने वाले हैं। तो बहुत ही कमाल के वाला लेक्चर रहने वाला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारे इस वीडियो को। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं unit 10 of Physical Education और इसका नाम है training in sports. इस यूनिट में हमें पढ़ना है सबसे पहले कि क्या कंसेप्ट है टैलेंट आइडेंटिफिकेशन और डेवलपमेंट का। फिर हम देखेंगे वेरियस स्पोर्ट्स ट्रेनिंग साइकिल, जिसके अंदर हम देखेंगे मीजो एंड देन माइक्रो और मैक्रो साइकिल्स क्या होती है। फिर हम देखेंगे कि किस तरीके से हम स्ट्रेंथ और एंड्योरेंस को डेवलप कर सकते हैं, स्पीड को डेवलप कर सकते हैं। देन फ्लेक्सिबिलिटी और कोऑर्डिनेशन या कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज़ के भी टाइप्स और मेथड को हम यहाँ पर देखने वाले हैं। और फिर लास्ट में हम देखेंगे जो कि अभी ऐड हुआ है और ये है सर्किट ट्रेनिंग, क्या इसका इंट्रोडक्शन है और क्या इसका इंपॉर्टेंस है, इसको हम अच्छे से देखने वाले हैं। उसके पहले यार आप में से बहुत सारे बच्चों का एक क्वेश्चन था कि सर प्री बोर्ड सर पे आ चुके हैं, बोर्ड एग्जामिनेशंस आने वाले हैं, तो हम कैसे Physical Education की प्रैक्टिस करें। तो इसका मैंने एक तो आपको बताया था कि जो CBSE का Sample paper है आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन उसके अलावा भी अगर आपको रिक्वायरमेंट लगती है और डेफिनेटली आपको करना ही चाहिए तो आपको प्रैक्टिस पेपर्स को आप सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि अच्छे से वीडियो नोट्स ये सब मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं। तो प्रैक्टिस पेपर्स कहाँ से लिए जाएं, तो मैंने खुद ने भी नेट पर बहुत सारी किताबों को सर्च किया और उसके बाद एक ये जो किताब है मुझे बहुत ही कमाल की लगी, क्योंकि इसमें लेटेस्ट CBSE के पैटर्न के हिसाब से सारे पेपर्स को सॉल्व कर रखा है। तो ये किताब है Oswal Gurukul की प्रैक्टिस पेपर्स की किताब Physical Education की, जिसके अंदर आपको एक छोटी सी किताब देखने को मिलेगी और टोटल 10 प्रैक्टिस पेपर्स आपको यहाँ पर से देखने को मिलेंगे, जिसमें से 6 प्रैक्टिस पेपर्स तो सॉल्व हैं और 4 अनसॉल्व हैं, जिससे आपकी मस्त तैयारी हो जाएगी। और जो अनसॉल्व पेपर है उनका भी सोल्यूशन आपको इसमें लिंक दे रखा है, उसकी वेबसाइट पर मिल जाएगा। तो बिल्कुल बहुत ही कमाल का रिसोर्स है यार Physical Education की कमाल की तैयारी करने के लिए, तो ज़रूर से यार आप इसका उपयोग कीजिएगा। हम भी हमारे वीडियोस के अंदर आगे आने वाली वीडियोस में, इस वीडियो में इसके कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो ये आपको स्क्रीन पे भी दिख रहे हैं कुछ क्वेश्चंस, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और किताब का नाम है Oswal Gurukul की प्रैक्टिस पेपर की किताब, है ना, क्लास 12th के लिए। तो ज़रूर से आप इसको देखिएगा और लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बढ़ते हैं अब हम आगे और पहला हमारा टॉपिक है कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ टैलेंट क्या होता है, है ना, और कैसे इसको डेवलप किया जाता है। तो टैलेंट जैसा कि हमें पता ही है, हम सब में है ना कोई ना कोई टैलेंट तो होता ही है, बस ये है कि उसको आइडेंटिफाई करने की देरी होती है, है ना। कई बार आपने सुना होगा कि यार इस व्यक्ति में टैलेंट तो कूट कूट कर था, लेकिन इसको किसी ने आइडेंटिफाई नहीं किया, प्रॉपर समय पर इसको गाइडेंस नहीं मिली। तो उसी चीज़ को आ, मतलब बच्चों को प्रॉपर गाइडेंस मिले और स्पोर्ट्स टैलेंट को खासकर प्रॉपर समय पर पहचान लिया जाए, इसलिए इस टॉपिक को हमें पढ़ना है। तो टैलेंट आइडेंटिफिकेशन एसेंशियल है ताकि हम इंश्योर करें कि कौन से अप्रोप्रिएट प्लेयर हैं जिनको सिलेक्ट किया जाए मेन टीम्स में। देन और ये जो सिलेक्शन होना चाहिए बहुत ज़्यादा फेयर और इक्विटेबल होना चाहिए ना, मतलब जो असल में हकदार है वही टीम में जगह उसकी बने। तो इसके लिए कई बार कुछ पॉलिसीज़ को भी अडॉप्ट किया जाता है, है ना। तो क्या कैसे क्या होता है वो हम देख लेते हैं। तो अगर आपको एग्जाम में आ जाता है टैलेंट आइडेंटिफिकेशन क्या होता है, तो आप ये वाली डेफिनेशन लिख सकते हैं कि एक ऐसा तरीका है जिससे हम करंट प्लेयर्स को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि किसके अंदर वो पोटेंशियल है एक्सेल करने का। जैसे आपने क्रिकेट टीम में देखा होगा, है ना, नए नए प्लेयर्स को आगे बढ़ाया जा रहा है, जैसे शुभमन गिल हो गया, तो इसको हमने कहाँ से, इस टैलेंट को कहाँ से खोजा था हमने, है ना। तो सारा का सारा आईपीएल देखा और उसके बाद हमें पता लगा कि अरे हाँ, शुभमन गिल के नाम का भी एक लड़का है, तो फिर उसको वर्ल्ड कप के लिए सेलेक्ट किया गया। तो यहाँ पर से प्रेडिक्ट किया जाता है कि क्या उसकी इंडिविजुअल अभी की कैपेसिटी और क्या वो फ्यूचर में परफॉर्म कर सकता है, क्या क्या पैरामीटर्स रहते हैं। तो जैसा पहला आ गया फिजिकल एट्रीब्यूट और उसकी स्किल्स, देन उसके बाद हम देखेंगे कितना टेक्निकली साउंड है वो, फिर हम देखेंगे कि मेंटली कितना वो स्टेबल है, फिर कॉग्निटिव स्किल्स है ना, कॉग्निटिव मतलब रीडिंग, राइटिंग, और कितने जल्दी वो किसी भी सिग्नल के ऊपर रिस्पॉन्स करता है, सोशल स्किल्स है ना, ऐसा तो नहीं कि भाई सब इंडिविजुअल प्लेयर है, टीम में घुलेगा मिलेगा ही नहीं, तो इन सारी चीज़ों को देखा जाता है। फिर उसके बाद आप एग्जाम में ये चार्ट बना के आ सकते हो, ये, ये फ्लो चार्ट, जिसमें सबसे पहले आप टैलेंट को डिटेक्ट करते हो, देन फिर आप उसको आइडेंटिफाई करते हो कि हाँ भाई शुभमन गिल है, फिर आप देखते हो कि हाँ कि अब इसको डेवलप किया जाए। जैसे इंडिया के अंदर एक नेशनल क्रिकेट अकेडमी है बेंगलोर में, तो वहाँ पर प्लेयर्स को ले जाया जाता है, ट्रेन किया जाता है और फिर लास्ट में उसको टीम इंडिया में सिलेक्ट कर लिया जाता है। देन इसके बाद टैलेंट डेवलपमेंट अगर आपसे पूछा जाए तो आप ये डेफिनेशन लिख सकते हो कि एक ऐसा मेथड है जिसमें एथलीट को सुटेबल लर्निंग एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाता है ताकि वो अपनी जो स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट स्किल्स है उनको बिल्ड कर सकें, है ना। जैसे आपने देखा होगा बुमराह जो है, जसप्रीत बुमराह, वो ऐसी यॉर्कर मारता है कि बिल्कुल पैरों में जाकर उसकी यॉर्कर ख़त्म होती है, तो उसको बोलते हैं नेल क्रशिंग, है ना, या टो क्रशिंग यॉर्कर्स। तो वो उसकी एक स्ट्रेटेजिक स्किल है, तो उस तरीके स्किल्स को पॉलिश किया जाता है। क्या फैक्टर्स रहते हैं, जैसे फिजिकल, फिजियोलॉजिकल, है ना, फिजियोलॉजिकल मतलब शारीरिक, और जहाँ पर भी साइकोलॉजिकल आ जाए, साइको मतलब दिमाग, तो मेंटल स्किल्स पे भी फोकस किया जाता है। फिर कुछ यहाँ पर सोशोलॉजिकल स्किल्स के वो बाकी के प्लेयर्स के भी साथ भी घुले मिले, और लास्ट में कुछ ऑब्स्टिकल्स क्रिएट किए जाते हैं जिसको पार करके एक व्यक्ति अच्छे से ट्रेन कर पाता है। देन इसके बाद अगला आ जाता है स्पोर्ट्स ट्रेनिंग साइकिल क्या होती है। तो इसको मैं एकदम सिंपल भाषा में आपको बताता हूँ कि जैसे आप अभी क्लास ट्वेल्थ में हैं, है ना, उम्मीद करता हूँ क्योंकि आप इस वीडियो को देख रहे हैं, तो क्लास ट्वेल्थ में जैसे आप आए थे तो उसके बाद आपने एक प्लान बनाया होगा साल भर का, है ना। अब आप में से कुछ बोल रहे होंगे सर क्यों मज़े ले रहे हो, है ना, <laughs> कौन बनाता है प्लान, लेकिन ठीक है, कुछ लोगों ने तो बनाया होगा या फिर आपने नहीं बनाया होगा तो आपके स्कूल वालों ने आपको बना के दिया होगा कि देखो हम इस टाइम तक कोर्स को कंप्लीट कर लेंगे, इस टाइम पे आपके प्री बोर्ड होंगे, इस टाइम के आपके हाफ ईयरली एग्जाम्स होंगे, इस टाइम पे बोर्ड होंगे। तो वो जो लंबा सा प्लान होता है उसको तो अपन बोलते हैं मैक्रो प्लान।
फिर उसके बाद जैसे हम मान के चलते हैं कि जनवरी या फरवरी में आपकी एग्ज़ाम की डेट्स अनाउंस होएगी, है ना। फॉर एग्जांपल आपको पता लगा कि आपकी बार एग्ज़ाम एक मार्च से है, तो फिर ये आपको पता लग गया जनवरी में, तो फिर आप महीने डेढ़ महीने का प्लान बनाओगे। इस प्लान को हम बोलेंगे क्या, मीज़ो प्लान। और फिर जैसे एग्ज़ाम आपके नज़दीक आ जाएगी, फॉर एग्जांपल अब पहला पेपर इंग्लिश का है और उसमें तीन दिन बचे हुए हैं, तो उस तीन दिन के अंदर जो आप छोटी सी स्ट्रैटेजी बनाओगे उसको हम बोलेंगे माइक्रो प्लान। तो यही होता है स्पोर्ट्स के अंदर भी। फॉर एग्जांपल आपको अगले साल वर्ल्ड कप खेलना है, है ना, इंडिया टीम को खेलना है, तो आप साल भर की जो स्ट्रेटजी बनाओगे तो उस ट्रेनिंग प्लान को बोला जाएगा मैक्रो। फिर दो तीन महीने की जो बनाओगे उसको बोला जाएगा मीज़ो। और जब वर्ल्ड कप स्टार्ट हो गया है उसके बाद फिर मैचेस के बीच में जो गैप है उसमें जो आप प्लान बनाओगे उसको बोलेंगे माइक्रो। तो यही यहाँ पर लिखा हुआ है कि माइक्रो के लिए तीन से दस दिन का प्लान, देन मीज़ो के लिए मीडियम ड्यूरेशन मतलब तीन से छः वीक, वही एक महीना डेढ़ महीना के आसपास, और मैक्रो साइकिल मतलब एक साल का प्लान। अब कई कई किताबों में आपको है ना इसके अलावा भी कुछ प्लान्स मिल जाएंगे, जैसे क्वाड्रिलीनियल प्लान मिलता है, तो उसके अंदर क्या होता है, आप लंबा प्लान बनाते हो। जैसे इस बार इंडिया वर्ल्ड कप नहीं जीत पाई, तो अब 2027 का जब प्लान बनेगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, क्वाड्रेनियल साइकिल या क्वाड्रेनियल प्लान, है ना। तो चार साल के लिए अब हमें प्लानिंग करनी पड़ेगी। तो ये होता है अपने पास प्लानिंग का पूरा कंसेप्ट। अगला आ जाता है अपने पास कि कैसे आप स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस, स्पीड, फिर आगे हम पढ़ेंगे फ्लेक्सिबिलिटी और कोऑर्डिनेटिव एबिलिटी को डेवलप कर सकते हो। तो देखो कैसे करना है, मैंने आपको इसके लिए फ्लो चार्ट्स दे रखे हैं। तो एक तो ये फ्लो चार्ट्स आप याद रख लेना। जैसे सबसे पहले हम स्ट्रेंथ पढ़ेंगे, तो स्ट्रेंथ की एक बेसिक सी डेफिनेशन कि एक एबिलिटी होती है जिससे आप किसी भी रेजिस्टेंस को ओवरकम करते हो। जैसे जिम में जाते हो वहाँ पर डंबल उठाते हो, डंबल एक प्रकार का रेजिस्टेंस है, जैसे आप उसको ओवरकम करते हो तो वो आपकी एक स्ट्रेंथ को दिखाता है। दो तरह की स्ट्रेंथ होती है, एक स्टैटिक मतलब जब आप मूवमेंट नहीं कर रहे हो, जैसे दीवार को धक्का देना, तब भी स्ट्रेंथ तो लगती है। देन सेकंड है डायनेमिक स्ट्रेंथ कि जब आपकी बॉडी के अंदर जो मूवमेंट है वो विजिबल है। अब उसमें फिर तीन तरह की आ जाती है स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस, फिर एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ और मैक्सिमम स्ट्रेंथ। इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। और तीन मेथड होते हैं स्ट्रेंथ को डेवलप करने के लिए, आइसोमेट्रिक, टोनिक और काइनेटिक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम आगे वाली स्लाइड्स में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले टाइप्स को देखते हैं ना। तो स्टैटिक में तो ज़्यादा समझने का कुछ है नहीं, दीवार को धक्का देना, मूवमेंट नहीं होगा। डायनेमिक के जो टाइप्स हैं यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। पहला है मैक्सिमम स्ट्रेंथ। तो ये क्या होता है कि अपनी बॉडी की एबिलिटी होती है जिससे हम मैक्सिमम रेजिस्टेंस के अगेंस्ट एक्ट कर पाते हैं, है ना। जैसे आपको क्या करना है, आप मुक्केबाजी के कंपटीशन में हो, है ना, और आपको सामने वालों को मिला के एक मुक्का मारना है, तो फिर आपको वहाँ पर मैक्सिमम स्ट्रेंथ की ज़रूरत पड़ेगी ना। आप चाहते हो कि भाई सब एक ही मुक्का मारो लेकिन मिला के मारो, मैक्सिमम स्ट्रेंथ से मारो। सेकंड आ जाती है एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ। एक्सप्लोजिव का मतलब होता है कि यहाँ पर आपको क्या है, एकदम स्पीड में स्ट्रेंथ का प्रयोग करना है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लॉन्ग जंप जब आप करोगे तो पहले आप दौड़ के आओगे और एकदम से एक्सप्लोजिव वे में आपको क्या करना पड़ेगा, अपनी स्ट्रेंथ का इस्तेमाल करना पड़ेगा ताकि आप मैक्सिमम डिस्टेंस को पा पाओ, तो उसको बोलते हैं एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ। एंड लास्ट आ जाता है स्ट्रेंथ एंड्योरेंस। जहाँ पर भी एंड्योरेंस टर्म आए इसका मतलब होता है स्टेमिना, या फिर आप बोल सकते हो एरोबिक कैपेसिटी, है ना। तो स्टेमिना क्या होता है कि आप फटीग, फटीग का मतलब होता है थकान, कि आप लंबे समय तक किसी काम को कर पाओ, है ना। तो आप लंबे समय तक स्ट्रेंथ की आपको ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल आपको गैस का सिलेंडर फोर्थ फ्लोर पर ले जाना है बिना लिफ्ट के, है ना, तो लंबे समय तक स्ट्रेंथ की आवश्यकता है, तो फिर वहाँ पर आपकी स्ट्रेंथ एंड्योरेंस का काम आपको लेना पड़ेगा। अब कैसे डेवलप किया जाए, तीन तरीके हैं। पहला है आइसोमेट्रिक, इंपॉर्टेंट है याद रखना, Sample paper में अब की बारी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा कि आइसोमेट्रिक में आइसो और मेट्रिक क्या है। तो आइसो का मतलब होता है सेम, है ना, सेम या फिर आप बोल सकते हो कांस्टेंट, और मेट्रिक का मतलब होता है लेंथ। तो कुल मिला के अगर हम देखें तो बेसिकली जब आप आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज करोगे तो आपकी बॉडी के अंदर कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा, कोई भी मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा, जैसे दीवार को धक्का मारना, है ना। तो यहाँ पर आपकी बॉडी के अंदर कोई भी मूवमेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आपकी स्ट्रेंथ डेवलप हो रही है। तो इसके अंदर कोई इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं है और कहीं पर भी आप कर सकते हो, है ना। तो आप बोल सकते हो कि एक्सरसाइज बहुत ही लेस टाइम और इक्विपमेंट कंज्यूमिंग है। देन uh, ये आपकी मदद कर सकती है, जैसे आपकी बॉडी में इंजरी हो गई है ना, कोई बहुत ही फेमस प्लेयर है उसको बॉडी में इंजरी हो गई, तो कैसे वो अपनी स्ट्रेंथ को मेंटेन करे बिना कुछ ज़्यादा, है ना, हिले ढुले, तो फिर वहाँ पर वो इस आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज का यूज़ कर सकता है। अब आपको लग रहा होगा कि सर वर्क डन ज़ीरो कैसे है, तो इसका एक फॉर्मूला होता है बेसिक सा साइंस के अंदर, फोर्स इंटू डिस्टेंस मूव्ड। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे दीवार को धक्का मारने में कोई डिस्टेंस मूव नहीं हो रही है, ना दीवार हिल रही है ना आप हिल रहे हो, तो डिस्टेंस मूव्ड इज़ ज़ीरो। तो आपका फोर्स भले ही कितना ही हो, लेकिन फाइनली वर्क डन कितना माना जाएगा, ज़ीरो माना जाएगा। देन इसके बाद अगला आ जाता है आइसोटोनिक। इसको भी दो पार्ट्स में अगर आप डिवाइड करेंगे तो सेम और टोन, है ना, तो एक टोन में कोई काम करना, जैसे फॉर एग्जांपल आरती अगर हो रही है उस दौरान आप ताली बजा रहे हो, है ना, तो वो क्या हो गया, एक प्रकार का सेम टोन में कोई एक्सरसाइज करना। बॉडी का मूवमेंट हो रहा है लेकिन एक टोन में हो रहा है। जैसे डंबल उठाना, तो डंबल उठाने में भी क्या होगा, बेसिकली एक टोन में आप एक्सरसाइज कर रहे हो, तो उसको बोलते हैं आइसोटोनिक। हालांकि डंबल उठाने वाले को हम आइसोकाइनेटिक में रखते हैं क्योंकि डंबल एक प्रकार का इक्विपमेंट है, है ना। बिना डंबल के अगर आप हाथ यूँ करोगे तो फिर वो आइसोटोनिक में आ जाएगा। अब यहाँ पर जब आप देखोगे तो देखो मसल्स पहले कॉन्ट्रैक्ट हो रही है फिर रिलैक्स हो रही है, इसको बोलते हैं अपन ईसेंट्रिक एंड कॉन्सेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। तो कहीं ये वाला शब्द आपको देखने को मिले तो बेझिझक आप लगा के आ जाना आइसोटोनिक, है ना। ये अगर लाइन आएगी तो आपके एमसीक्यू वाले पार्ट में आएगी और इसका एग्जाम्पल हो जाएगा जंपिंग, एक स्पॉट पे जंप करना, ठीक है। तो बेसिकली एक टोन में आप कोई काम कर रहे हो। और ये वाली लाइन भी कई बार देखने को मिलती है कि अगर मसल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रही है और अपनी लेंथ को चेंज कर रही है ताकि कॉन्ट्रैक्शन को प्रोड्यूस किया जाए, है ना। कॉन्ट्रैक्शन दो प्रकार का अपन ने देखा, ईसेंट्रिक, कॉन्सेंट्रिक, तो उसको हम आइसोटोनिक एक्सरसाइज बोलेंगे। ये एक बार किसी Sample paper में पूछा गया था, आगे मैंने वाला क्वेश्चन रखा है आपके लिए।
देन इसके बाद आगे हम बढ़ें तो आइसोकाइनेटिक आ जाता है, तो ये भी दो शब्दों से मिलकर बना है, सेम और मोशन। तो एक मोशन में जब आप कोई एक्सरसाइज कर रहे हो तो ऑलमोस्ट ये सिमिलर है आइसोटोनिक से, लेकिन इसके अंदर बस ये होता है कि हम एक्सटर्नल डिज़ाइन जो इक्विपमेंट्स है उनका यूज़ करते हैं। जैसे जब आप जिम में जाते हो ना तो वहाँ पर आपको बहुत सारी मशीनें देखने को मिलेगी, तो वो जो मशीनें रहती है ना वो बेसिकली आपकी एक्सरसाइज ही करवाती है, है ना, आपको उसमें मोशन करना पड़ता है, तो वो वहाँ पर आइसोकाइनेटिक एक्सरसाइज आप करते हैं। अब इसमें दो चीज़ आप याद रखना है कि इसको पहली बात तो सेम और मोशन दो शब्दों से मिलकर बना है, और दूसरा इसको जे जे पिरीन नाम के व्यक्ति ने 1968 के अंदर इंट्रोड्यूस किया था। तो ये दो नाम आप याद रख लेना, है ना। और बेसिकली इसमें स्पेशली डिज़ाइन मशीन का यूज़ होता है और आइसोटोनिक आइसोमेट्रिक दोनों का ही कॉम्बो बेसिकली यहाँ पर रहता है। बस एक्सटर्नली जो एडेड इक्विपमेंट्स है वो आपको देखने को मिलेंगे। फिर अगला आ जाता है एंड्योरेंस क्या होता है, तो इसको मैंने कई बार पहले ही बताया कि दो नामों से और जाना जाता है, एक होता है स्टेमिना और दूसरा होता है एरोबिक कैपेसिटी। तो बेसिकली ये आपकी बॉडी की एक कैपेसिटी या एबिलिटी रहती है जिससे आप under the condition of fatigue, मतलब थकान के दौरान भी आप लंबे समय तक कोई काम कर सकते हो, तो उसको बोलते हैं एंड्योरेंस। तो कितने तरह का होता है? दो तरह का होता है, मतलब दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला तो कि क्या नेचर ऑफ एक्टिविटी है और दूसरा है कि कितना ड्यूरेशन है। नेचर ऑफ एक्टिविटी देखें तो इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है और on the basis of duration of activity तो चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। अब एंड्योरेंस को डेवलप करने के लिए तीन मेथड हमें पढ़ना है, कंटिन्यूस, इंटरवल और फार्टलेक। तो क्या क्या होते हैं हम देखते हैं। सबसे पहले इसके टाइप को अगर हम देखें, वो भी नेचर ऑफ एक्टिविटी के हिसाब से, तो पहला होता है बेसिक एंड्योरेंस, है ना। बेसिक मतलब ज़रूरी नहीं कि कोई स्पोर्ट्स पर्सन ही हो उसी को स्टेमिना चाहिएगा, है ना। आम नागरिक को भी स्टेमिना की ज़रूरत रहती है। जैसे घर पे अपनी मम्मी काम करती है तो आपने देखा होगा यार सुबह से शाम तक वो आ, बिल्कुल है ना घर का काम कर लेती है अच्छे से, तो वहाँ पर उसके लिए भी स्टेमिना चाहिए बॉडी के अंदर, है ना। या फिर जैसे अगर आपके पापा हैं वो कहीं ऑफिस जाते हैं, कहीं शॉप पे जाते हैं, तो जब भी वो भी काम करते हैं तो वहाँ पर भी दिन भर स्टेमिना चाहिए रहता है। आप पढ़ते हो तो आपको स्टेमिना चाहिए रहता है। तो बेसिकली क्या होता है कि जब आप स्लो पेस में कोई भी काम करते हो, दिन भर उसको करते हो, तो उसके लिए जो बॉडी के अंदर आपकी एबिलिटी है, है ना, जिससे आप फटीग को रेजिस्ट कर रहे हो, थकान को रेजिस्ट कर रहे हो, उसी को आप बेसिक एंड्योरेंस बोलेंगे। देन इसके बाद जनरल एंड्योरेंस क्या हो जाएगा। अब यहाँ पर फिर हम किसी एथलीट की बात करेंगे, तो फॉर एग्जांपल एक बैट्समैन है, है ना, विराट कोहली मान के चलो, तो आप एक्सपेक्ट क्या करते हो कि जब वो बैटिंग करना है तब भाई साहब उसका स्टेमिना सबसे ऊपर रहे, है ना। लेकिन अब ऐसा तो है नहीं विराट को सिर्फ बैटिंग ही करनी है, उसको फील्डिंग भी करनी है और ज़रूरत पड़े तो भाई साहब बॉलिंग भी करनी पड़ेगी। तो जो बाकी एक्टिविटीज़ है उसकी मेन स्किल के अलावा उसको परफॉर्म करने के लिए जो स्टेमिना चाहिए रहेगा उसको हम जनरल एंड्योरेंस के अंदर लाएंगे। तो बेसिकली अगर हम डेफिनेशन को देखें तो ये एक इंडिविजुअल की एबिलिटी है जिससे वो फटीग रजिस्ट कर सकता है सेटिस्फैक्टरली।
Cause by different types of activity, ठीक है। तो उसकी मेन एक्टिविटी के अलावा जो दूसरी एक्टिविटीज़ कर रहा है उसमें भी वो क्या, उसको ज़्यादा थकान ना हो। और तीसरा स्पेसिफिक एंड्योरेंस, अब वापस उसी एग्जाम्पल को पकड़ते हैं कि कोहली है तो बैटिंग के दौरान भाई साहब परफेक्ट एंड्योरेंस रहना चाहिए उसका, मतलब cover shot, pull shot, flick, है ना, जो भी शॉट्स वो खेले उसके अंदर उसका स्टेमिना एकदम अच्छा रहना चाहिए। जैसे बैट्समैन है तो उसको भाई साहब विकेट्स के बीच में रन भी दौड़ना पड़ेगा, तो जब वो रन दौड़ेगा तो वापस उसको स्टेमिना की ज़रूरत पड़ेगी। तो उस स्किल को डेवलप जब वो व्यक्ति करेगा, वो प्लेयर करेगा, तो उसको बोलते हैं स्पेसिफिक एंड्योरेंस, है ना, कि जो आपका काम है जिसलिए आपको टीम में लिया गया है उस स्किल्स को इतना प्रैक्टिस करना कि भाई उसका स्टेमिना अलग से डेवलप हो, तो उसको स्पेसिफिक एंड्योरेंस बोलेंगे। फिर अगला आ जाता है बेसिस ऑफ ड्यूरेशन। ये बहुत आसान है कि जब आप कोई भी फास्ट मूवमेंट करते हो तो जो स्टेमिना की ज़रूरत है उसको स्पीड एंड्योरेंस बोलते हैं, है ना। बेसिकली 45 सेकंड के आसपास कोई काम करना। फिर शॉर्ट टर्म एंड्योरेंस में आ जाएगा 45 सेकंड से 2 मिनट, जैसे छोटी रेस लगाना कोई सी, है ना, आपने दो दोस्तों के बीच में रेस लगवा दी छोटी सी 2 मिनट की रेस, तो वहाँ पर शॉर्ट टर्म एंड्योरेंस की आवश्यकता रहेगी। फिर मीडियम टर्म के अंदर कि 2 मिनट से 11 मिनट, ये मिनट याद रख लेना थोड़ा सा। और लॉन्ग टर्म एंड्योरेंस मतलब कि आप 40 किलोमीटर दौड़ रहे हो, 20 किलोमीटर दौड़ रहे हो ना, मैराथन्स जो रहती है बड़ी बड़ी वाली, तो उसमें जो आपको एंड्योरेंस की रिक्वायरमेंट रहेगी वो लॉन्ग टर्म एंड्योरेंस है। अब कैसे डेवलप किया जाए, तो पहला है कंटिन्यूस मेथड। नाम में ही पता लग रहा है कि कंटिन्यूस आपको कोई काम करना है। अब अगर आप कोई एक्सरसाइज कंटिन्यूस करोगे तो बेसिक सी बात है कि यार आप बहुत हैवी एक्सरसाइज नहीं कर पाओगे, तो एकदम लाइट वेट एक्सरसाइज की जाएगी, 30 मिनट के आसपास की जाएगी। और इसमें देखा जाता है कि हार्ट बीट जो है वो 140 से 160 के आसपास आपकी रहनी चाहिए, उससे बहुत ज़्यादा होती है तो वो रोक दो, है ना, तो ऐसा रहता है। तो इसको बोलते हैं कंटिन्यूस मेथड। तो क्या याद रखना है, पहला तो है कि बिना रेस्ट लिए आपको एक्सरसाइज करनी है, 30 मिनट के आसपास करनी है, हार्ट बीट 140 से 160। और चौथा आपको याद रखना है कि लो इंटेंसिटी का आपका वर्कआउट रहेगा। फिर अगला आ जाता है इंटरवल मेथड, जिसमें आप बीच बीच में रेस्ट लोगे, लेकिन अब जैसे आपको रेस्ट लेना है उसके बाद फिर आपको वापस से दम लगा के एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। सो वर्कआउट की इंटेंसिटी हाई रहेगी, लेकिन आप बीच बीच में रेस्ट ले सकते हो। और रेस्ट कैसे लिया जाए, या तो आप कोई टाइम डिसाइड कर लो कि 10 मिनट एक्सरसाइज करूँगा, 2 मिनट रेस्ट करूँगा, या फिर आप देख लो हार्ट बीट के हिसाब से कि जैसे मेरे हार्ट बीट 180 पहुँच जाएगी मैं रेस्ट ले लूँगा, फिर जैसे वो कूल होके 120 130 पे आएगी फिर वापस से स्टार्ट करूँगा, है ना। तो ये दो का आप, आप कर सकते हो। और लास्ट और जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है फार्टलेक ट्रेनिंग मेथड। अब इसको गोस्टा होल्मर नाम के एक व्यक्ति थे स्वीडन के, उन्होंने 1930 के अंदर इसको डेवलप किया था। इसको स्पीड प्ले के नाम से भी जाना जाता है और इसके अंदर जो एथलीट है वो अपनी स्पीड को चेंज कर सकता है। बेसिकली इसमें क्या होता है, एक प्रकार का सर्किट बना दिया जाता है और वो जो सर्किट रहता है उसमें डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स रहते हैं। अब उन एलिमेंट्स पे से होकर किसी भी एथलीट को गुजरना पड़ता है तो उससे उसका स्टेमिना बढ़ता है। इसके कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी है ना, एग्जाम में आने के थोड़े से कम चांस है एडवांटेज डिसएडवांटेज, लेकिन फिर हम देख लेते हैं। पहला एडेप्टेबल है, आप अपने हिसाब से सर्किट के एलिमेंट्स को मॉडिफाई कर सकते हैं। एंड्योरेंस ट्रेनिंग के लिए ये बहुत ही इफेक्टिव है, स्पीड ट्रेनिंग के लिए इफेक्टिव है। देन उसके बाद आप ग्रुप ट्रेनिंग, इंडिविजुअल ट्रेनिंग हर कुछ कर सकते हैं। डिसएडवांटेज देखें तो यहाँ पर अगर आप प्रॉपरली परफॉर्म नहीं करेंगे तो इंजरी हो सकती है। एंड डिटेल मैट्रिक्स इसका लेना थोड़ा मुश्किल होता है ना। जैसे एग्जांपल के तौर पे पहले आपने रनिंग कर लिया, फिर स्विमिंग कर लिया, फिर क्लाइंबिंग कर ली, जंपिंग कर ली, तो आपने फॉर एग्जांपल अगर एप्पल वॉच भी पहन रखी है, कोई सी और घड़ी भी पहन रखी है, तो उसको थोड़ा दिक्कत आ जाएगी ट्रैक करने में, है ना। एक एक्टिविटी करते हो उसको ट्रैक करना आसान है, मल्टीपल एक्टिविटी बहुत कम टाइम में करते हो तो उसको ट्रैक करना थोड़ा मुश्किल होता है। और फिर एथलीट के लिए ये पेनफुल रहेगा ही सही, है ना। तो और भी आप अपने हिसाब से डिसएडवांटेज बना सकते हैं, इसका कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है। अगला आ जाएगा स्पीड। तो ये बहुत ही आम शब्द है जिसको हम अपनी डे टू डे लाइफ में भी यूज़ करते हैं। तो बेसिकली कोई भी मूवमेंट को परफॉर्म करना as quick as possible. Various types of speed होती है, जैसे रिएक्शन, एक्सेलरेशन, लोकोमोटर मूवमेंट और स्पीड एंड्योरेंस। तो उनको भी हम एक एक करके देखते हैं। पहला होता है रिएक्शन स्पीड, है ना। तो इसमें क्या होता है कि कोई आपके सामने कोई सिग्नल आया तो उसको कितने जल्दी आप रिएक्ट कर रहे हो। जैसे फॉर एग्जांपल सामने से अचानक किसी ने, है ना, कोई क्रिकेट खेल रहे हैं बच्चों और आपकी तरफ बॉल आई तो आप उस पर रिएक्ट करोगे। जैसे रिएक्ट करोगे तो उसको बोलेंगे रिएक्शन स्पीड एबिलिटी। फिर एक्सेलरेशन स्पीड एबिलिटी मतलब जीरो से मैक्सिमम स्पीड को आपको अटेन करना है, वो भी सबसे कम टाइम में। जैसे आप स्कूटी चलाते हैं, बाइक चलाते हैं, साइकिल चलाते हैं, तो क्या करते हैं, जीरो से आप एक्सेलरेट करते हैं, है ना, तो उसको बोलते हैं एक्सेलरेशन स्पीड। फिर मूवमेंट टू स्पीड, तो मूवमेंट स्पीड मतलब जब आप कोई भी मूवमेंट परफॉर्म कर रहे हो तो उसके लिए जो आपको स्पीड चाहिए रहेगी। लोकोमोटर स्पीड क्या होती है, इसका एग्जाम्पल ऐसे आप याद रखिएगा कि लोकोमोटिव आपने सुना होगा, जो ट्रेन का इंजन रहता है ना उसको हम लोकोमोटिव बोलते हैं। तो ट्रेन क्या करती है, मैक्सिमम स्पीड मेंटेन करती है मैक्सिमम टाइम तक, ताकि वो अपने डिस्टेंस पर पहुंच सके। तो वही करना है लोकोमोटर स्पीड एबिलिटी में भी, कि ये एक ऐसी एबिलिटी होती है किसी भी इंडिविजुअल की जिससे वो मेंटेन करता है मैक्सिमम स्पीड को, वो भी सबसे लंबे समय तक के लिए। फिर लास्ट आ जाता है स्पीड एंड्योरेंस। जहाँ पर भी एंड्योरेंस शब्द दिखे भाई साहब लगा के आ जाना कि ये एक ऐसी एबिलिटी है जिससे आप मूवमेंट कर पाओगे एज क्विक एज पॉसिबल, लेकिन under the condition of fatigue. मतलब आप थकान की स्टेज में हो, है ना, थक चुकी है बॉडी, लेकिन फिर भी आप स्पीड से काम अगर कर रहे हो तो फिर वो स्पीड एंड्योरेंस के अंदर आएगा। क्या मेथड है? पहला है पेस रन। पेस रन का मतलब होता है कांस्टेंट स्पीड से दौड़ना। तो जनरली 800 मीटर के आसपास आप दौड़ते हो कांस्टेंट स्पीड से, तो इससे आपकी स्पीड बढ़ती है। अगला होता है एक्सेलरेशन रन। एक्सेलरेशन का मतलब होता है जीरो से एक्सेलरेट करना, ठीक है। तो बेसिकली आप इसमें क्या करते हो, एक्सेलरेट करते हो, हाई स्पीड तक पहुंचते हो, स्प्रिंट करते हो, और बीच बीच में अगर होता है तो ब्रेक भी आप ले सकते हो। तो इससे भी आपकी क्या होगी, स्पीड डेवलप होगी। अगला आ जाता है फ्लेक्सिबिलिटी एंड कोऑर्डिनेटिव एबिलिटी। तो फ्लेक्सिबिलिटी एक रेंज ऑफ मूवमेंट होता है किसी भी जॉइंट का, है ना। जैसे हम एल्बो वाले जॉइंट को देखें तो ये इतना मूवमेंट हो जाएगा, वापस आएगा इतना आ जाएगा। तो रेंज ऑफ मूवमेंट जो जॉइंट का होता है उसी को हम फ्लेक्सिबिलिटी बोलते हैं। दो तरीके की फ्लेक्सिबिलिटी होती है, एक एक्टिव पैसिव। एक्टिव का मतलब जब आप अपने आप से कोई काम कर ले, जैसे मैं अपने आप से इस हाथ को यहाँ पर और यहाँ तक ले जा पा रहा हूँ। लेकिन पैसिव फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब होता है कि जब आप एक्सटर्नल मदद ले लें, है ना। जैसे अगर मैं अपने दूसरे हाथ से इसको थोड़ा और नीचे बेंड करूँ तो मेरा हाथ थोड़ा और ज़्यादा बेंड हो जाएगा, तो उसको हम पैसिव फ्लेक्सिबिलिटी बोलते हैं। तो जब आपने एक्सटर्नल सपोर्ट ले लिया तो पैसिव, नहीं लिया तो एक्टिव।
अब तीन इसके मेथड होते हैं, इसको बिल्कुल दिलों जान से याद रखना है क्योंकि वैसे सब एग्जाम में पूछ लिया जाता है एमसीक्यू में ये कि कौन सा मेथड नहीं है फ्लेक्सिबिलिटी का, और इसमें कोई भी एक और मन से मन गढ़ंत नाम वो दे देता है और फिर हम फंस जाते हैं। तो पहला मेथड बैलिस्टिक, सेकेंड है slow stretch and hold, third है पोस्ट आइसोमेट्रिक। क्या होता है ये? तो पहला तो नाम से ही पता लग रहा है, स्लोली स्ट्रेच करो और उसको होल्ड करो तीन से आठ सेकेंड, तो आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी। सेकेंड है बैलिस्टिक मेथड। इसका मतलब क्या होता है कि आप स्ट्रेचिंग करते हो और आप बेसिकली एक स्विंग में, है ना, एक टोन में कोई काम करते हो। जैसे यहाँ पर मोहतरमा आपको दिख रही है, अगर ये खड़ी होंगी फिर इस पोजीशन में आएंगी, फिर खड़ी होंगी फिर इस पोजीशन में आएंगी, तो फिर क्या होगा, इनकी फ्लेक्सिबिलिटी डेवलप होगी, है ना। एक टोन में, एक स्विंग में ये काम कर रही हैं और एक मोशन में ये काम कर रही है ना, तो इसको बैलिस्टिक मेथड बोलते हैं। अब सिंस मूवमेंट ज़्यादा है तो यहाँ पर आपको प्रॉपर वार्म अप चाहिएगा, वरना इंजरी हो जाएगी। देन लास्ट आता है अपने पास पोस्ट आइसोमेट्रिक स्ट्रेच मेथड, और इसको पीएनएफ स्ट्रेचिंग मेथड के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें क्या होता है, पहले तो आप फुल फॉर्म याद रख लेना इसका, प्रोप्रायोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलिटेशन, ठीक है, दो तीन बार लिख के देख लेना, याद हो जाएगी। तो एक ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर सबसे पहले तो क्या होगा, ये पैसिव फ्लेक्सिबिलिटी, मतलब एक और व्यक्ति की आपको आवश्यकता रहेगी। उसने फॉर एग्जांपल यहाँ तक स्ट्रेच किया, फिर आपको थोड़ा सा वो रिलैक्सेशन देगा, फिर इससे आगे तक स्ट्रेच करेगा, तो इससे क्या होगा कि आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी। तो यहाँ पर मैंने इसका मेथड भी लिख रखा है कि सबसे पहले सात से पंद्रह सेकंड तक एक बार स्ट्रेच किया जाएगा, दो से तीन सेकंड का ब्रेक दिया, फिर वापस से उससे आगे आपको स्ट्रेच करवाया जाएगा। तो ये होता है अपने पास पी एन एफ मेथड, और इसको अपन पोस्ट आइसोमेट्रिक स्ट्रेच मेथड भी बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर पैसिव स्ट्रेचिंग के साथ साथ आइसोमेट्रिक स्ट्रेचिंग भी हो रही है, है ना। आइसोमेट्रिक, आइसोमेट्रिक मतलब मूवमेंट एक बार हो गया, फिर आपको कोई मूवमेंट देखने को मिलेगा नहीं, है ना। सेम और मेट्रिक का मतलब होता है एक ही पोजीशन में रहना। देन इसके बाद अगला अपने पास आ जाता है कोऑर्डिनेटिव एबिलिटी। सबसे आसान है, क्वेश्चन थोड़े कम ही आते हैं यहाँ से। तो पहला तो आप इसकी डेफिनेशन याद रखना कि ये एक इंडिविजुअल की एबिलिटी रहती है जिससे वो वेरियस जो एक्टिविटी है उनके बीच में एक कोऑर्डिनेशन बिठा पाता है, है ना, और एफिशिएंटली उस काम को परफॉर्म कर पाता है। जैसे आपने क्रिकेट में सुना होगा एक शब्द हैंड आई कोऑर्डिनेशन, कि जब भी बैट्समैन शॉट मारता है तो उसको अपने आँख और हैंड इन दोनों के कॉम्बो को वहाँ पर ध्यान रखना पड़ता है, है ना। तो हैंड और आई कोऑर्डिनेटेड अगर रहते हैं तो फिर वहाँ पर आराम से मूवमेंट हो पाता है। इसके वेरियस टाइप्स हैं जो आज तक कभी नहीं पूछे गए एग्जाम में, तो फिर भी हम देख लेते हैं, कभी पूछ लिए जाएँ। तो इसमें आता है orientation, coupling, reaction, balance, rhythmic adaptation and differentiality, ठीक है। तो ये इसके कुछ टाइप्स रहते हैं। मेन जो आपको पढ़ना है वो मैं आपको बताऊंगा अभी आगे। तो एक तो अपन को इसकी डेफिनेशन याद रखनी है, है ना, कि कोऑर्डिनेशन करना है बिटवीन जो भी वेरियस एक्टिविटीज़ है उसमें। और क्या इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है तो आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम, क्योंकि जितना भी कोऑर्डिनेशन होगा ना वो आपके ब्रेन की मदद से होगा, तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है। और आपकी एक्यूरेसी, रिदम, फ्लो, कंसिस्टेंसी, ये जितने भी एक्शन हैं सब कोऑर्डिनेटिव एबिलिटी पे ही डिपेंड करते हैं। अगर कोऑर्डिनेटिव एबिलिटी है तो फिर आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी रहेगी, आपका रिदम अच्छा रहेगा, है ना, कंसिस्टेंट आप रह पाएंगे। अब लास्ट और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, है ना, और ये है सर्किट ट्रेनिंग मेथड। तो सबसे पहले तो अपने को देखना है कि किसने डिज़ाइन किया, क्योंकि एमसीक्यू में पूछ सकते हैं। तो नाम है एडमसन एंड मॉर्गन। 1957 में इन्होंने इसको डिज़ाइन किया। ये एक साइंटिफिक अरेंजमेंट रहता है एक्सरसाइज का, जिसको सिस्टमेटिकली और रिपीटेडली परफॉर्म किया जाता है और एकदम एक सर्किट की तरह बन जाता है, तो इसलिए अपन बोलते हैं इसको सर्किट ट्रेनिंग मेथड। तो वेरियस इसमें स्टेशंस रहते हैं और उन स्टेशंस पे जा जाके आप एक्सरसाइज करते हो और इससे क्या होता है कि आपकी बॉडी का एक ओवरऑल डेवलपमेंट हो पाता है। इसका सबसे सिंपल एग्जांपल अगर हम देखें तो जैसे जब हम जिम जाते हैं तो जिम जाते हैं तो वहाँ पर हम क्या एक अपने लिए एक सर्किट बना लेते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर आपको चेस्ट की एक्सरसाइज करनी है तो सबसे पहले आप क्या करोगे, बारबेल प्रेस करोगे, फिर आपने बेंच पे ही डंबल प्रेस कर लिया, फिर आपने इंक्लाइन बेंच पे बारबेल प्रेस कर लिया, फिर आपने इंक्लाइन बेंच पे डंबल कर दिया, फिर आपने फ्लाई वाली एक्सरसाइज कर ली, ठीक है, फिर आपने साइड आर्म रेजेस कर लिया। तो इस प्रकार से क्या होगा कि आपने एक अपना सर्किट बना लिया, फिर आप उस सर्किट को फॉलो करोगे कि हाँ सबसे पहले मैं ये एक्सरसाइज करूँगा, फिर उसमें आप रिपीटेशंस करोगे। जैसे अगर आपको वेट उसमें बढ़ाना है तो वो तो आप बढ़ा ही सकते हो, और उसके साथ साथ आप रिपीटेशंस करते हो ना। जैसे बारबेल प्रेस है, बारबेल मतलब एक रॉड, उस रॉड पे दोनों साइड आप वेट लगाते हो और फिर उससे प्रेस करते हो। तो फिर वहाँ पर क्या होता है, नंबर ऑफ रेपिटेशंस आप कर सकते हो। जैसे कि हाँ मैं पाँच बार प्रेस करूँगा, मैं दस बार करूँगा, मैं पंद्रह बार करूँगा, तो वो यहाँ पर सर्किट ट्रेनिंग में किया जाता है। तो आप इस तरह से एक डायग्राम बना सकते हो और इसकी जगह आप अपने हिसाब से भी कोई एक्टिविटी लिख सकते हो, है ना। जैसे आपने लिख दिया स्विमिंग, ट्रैकिंग, साइकिलिंग, ये सब भी आप लिख सकते हो। क्या है मेन कैरेक्टरिस्टिक्स, एग्जाम में अगर पूछ ले तो लिख लेना कि easy to learn and execute है, मीडियम रेजिस्टेंस का इस्तेमाल किया जाता है, नंबर ऑफ रिपीटेशंस इंडिविजुअल के हिसाब से वेरी कर सकते हैं, और यहाँ से आपकी स्ट्रेंथ और एंड्योरेंस डेवलप हो जाएगी और आपकी होल बॉडी की यहाँ पर क्या हो जाएगी, एक्सरसाइज हो जाएगी। देन इसके बाद अगर हम अगला देखें तो क्या इंपॉर्टेंस होती है इसकी, तो आपका कार्डियोवास्कुलर फिटनेस है ना। आगे वाले चैप्टर्स में हमने पढ़ा था कि कार्डियोवास्कुलर फिटनेस क्या होता है, आपकी हार्ट और लंग्स की फिटनेस वो डेवलप होगी। जनरल फिटनेस आपकी अच्छी रहेगी, वी ओ टू मैक्स मतलब मैक्सिमम ऑक्सीजन का जो कंजप्शन है वो आपका बढ़ेगा, मसल्स की जो आपकी ऑक्सीजन कंजम्पशन पावर है वो अच्छी हो जाएगी और मसल की स्ट्रेंथ और एंड्योरेंस भी इंप्रूव होगी। इसके साथ भी आपको जो भी याद आता जाए भाई साहब फिजिकल हेल्थ से, मेंटल हेल्थ से रिलेटेड, वो सब भी आप यहाँ पर लगा सकते हो।
देन uh, कुछ पी वाई क्यू देख लेते हैं। तो यहाँ पर फार्टलेक ट्रेनिंग मेथड को डेवलप किया गया था स्वीडन में। देन मसल अगर कॉन्ट्रैक्ट करती है और उनकी लेंथ चेंज होती है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, ये तो हमने पढ़ा ही था, आइसोटोनिक है ना, जिसके अंदर हमने पढ़ा था ईसेंट्रिक कॉन्सेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। फिर अगला आ जाता है सर्किट ट्रेनिंग क्या होती है, जस्ट अभी हम पढ़ के आए हैं, उसका इंपॉर्टेंस भी पढ़ के आए हैं, आराम से डायग्राम बना के उसको लिख के आना, पाँच मार्क्स पूरे मिलेंगे। देन सैंपल पेपर का देख लेते हैं। तो इस बार सैंपल पेपर में जैसा मैंने आपको बताया था क्वेश्चन पूछा गया है आइसोमेट्रिक का मतलब क्या होता है, तो आइसो मतलब कांस्टेंट या सेम और मेट्रिक का मतलब है लेंथ, तो जब सेम लेंथ रहती है तो उसको आइसोमेट्रिक बोलते हैं, option A. Then isokinetic exercise क्या होता है, इसको सुटेबल एग्जाम्पल से बताना है, तो ये भी आप आराम से बता सकते हो। आइसो प्लस काइनेटिक है ना, जब मोशन में कोई काम होता है प्लस बाहर से किसी इक्विपमेंट का इस्तेमाल किया जाता है तो उसको आइसोकाइनेटिक बोलते हैं। जे जे पेरिन ने 1968 के अंदर इसको डेवलप किया था। फिर अगला आ जाता है जंपिंग, एक ही स्पॉट पे अगर आप जंप कर रहे हो तो उसको क्या बोलेंगे, same tone isotonic. Then next आ जाता है taking off in long jump, ये किसका एग्जाम्पल है, तो ये भी मैंने बताया था आपको कि आप दौड़ के आओगे फिर एकदम एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ की आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो ऑप्शन ए। फिर आपको बताने हैं चार एडवांटेज फार्टलेक ट्रेनिंग मेथड के, हमने पढ़ा ही था अच्छे से एडवांटेजेस डिसएडवांटेज, तो आप लिख सकते हो और इस डायग्राम में भी मैंने आपको दे रखे हैं। फिर CBSE के पेपर में पूछा गया था सैंपल पेपर में कि फ्लेक्सिबिलिटी के टाइप्स बताना है और दो मेथड बताना है, तो तीन मेथड अपने पढ़े थे और टाइप्स भी पढ़े थे, एक्टिव और पैसिव वाला। फिर इंटरवल ट्रेनिंग का यूज़ किया जाता है किस लिए, तो इंटरवल ट्रेनिंग का इस्तेमाल किया जाता है इंड्योरेंस को बढ़ाने के लिए, है ना, ये अपनों ने पढ़ा था interval training, continuous training, fartlek method. फिर रेजिस्टेंस एबिलिटी, जिससे आप फटीग को रजिस्ट कर लेते हो, जहाँ पर भी फटीग कीवर्ड आ जाए भाई साहब बेझिझक क्या लगा के आ जाना, एंड्योरेंस बिल्कुल बेझिझक आप लगा के आ जाना। फिर अगला आ जाता है आपको एक्सप्लेन करना है तीन तरह की कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज़, उम्मीद है आप आराम से कर देंगे, है ना। वैसे इस क्वेश्चन के आने की चांसेस थोड़ी कम ही रहती है, लेकिन फिर भी हमने पाँच छः सात आठ तरीके की देखी थी, उसमें से जो भी तीन आपको जमे उसको आप एक्सप्लेन कर देना। फिर वो प्रैक्टिस पेपर के अगर आप क्वेश्चन करें तो यहाँ पर है dash is not a training method to develop endurance. तो एंड्योरेंस के लिए तीन मेथड पढ़े हैं अपनों ने, कंटिन्यूस, इंटरवल और एक और आपको फार्टलेक, ठीक है, जिसको हम स्पीड प्ले के नाम से भी जानते हैं। जबकि आइसोमेट्रिक अपनों ने स्ट्रेंथ में पढ़ा था, है ना, तो ऑप्शन बी इसका गलत आंसर, मतलब सही आंसर है, जो कि नॉट ए ट्रेनिंग मेथड है। देन अगला आ जाएगा अपने पास dash is the process of enhancing skill, capability, knowledge of an individual for doing a particular job. तो ये सीधी डेफिनेशन है ट्रेनिंग की, स्पोर्ट्स ट्रेनिंग। अब कुछ और एमसीक्यूज देख लेते हैं कि एक ऐसा मेथड जिसमें कोई चेंज नहीं होगा लेंथ ऑफ द मसल्स में, तो नो चेंज, तो ये क्या हो जाएगा आपका आइसोमेट्रिक। देन एबिलिटी जिससे आप रेजिस्टेंस को ओवरकम कर सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ, है ना, क्योंकि यहाँ पर कीवर्ड दे रखा है with the speed is known as, तो रेजिस्टेंस तो ओवरकम करना है लेकिन स्पीड के साथ, तो एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ। कौन सा इसमें से ट्रेनिंग मेथड नहीं है एंड्योरेंस डेवलपमेंट का ना, ये वही है जो अपन ने अभी उसमें करके आए, तो पोस्ट आइसोमेट्रिक स्ट्रेच ये फ्लेक्सिबिलिटी का मेथड है।
फिर स्पीड प्ले किसका नाम है? फार्टलेक मेथड का नाम है। Not a type of speed, तो रिएक्शन, मूवमेंट और स्पीड एंड्योरेंस होता है, जबकि स्पीड प्ले ये क्या है? ये तो एक मेथड है एंड्योरेंस डेवलप करने का है ना, ना कि टाइप है। देन एबिलिटी जिससे यहाँ पर मैक्सिमम स्पीड को अटेन किया जा सकता है, वो भी लंबे समय तक के लिए। तो हमने एग्जांपल पढ़ा था ट्रेन का, तो लोकोमोटर स्पीड। देन एबिलिटी जिससे मूवमेंट किया जा सकता है ग्रेटर रेंज में, तो रेंज जहाँ पर भी आ जाए तो फ्लेक्सिबिलिटी लगा के आ जाना। मेथड कौन सा नहीं है टू इम्प्रूव फ्लेक्सिबिलिटी, तो हमने बैलिस्टिक पढ़ा है, स्लो स्ट्रेच और पोस्ट आइसोमेट्रिक पढ़ा है, लेकिन स्लो कंटिन्यूस मेथड नहीं पढ़ा। मैंने आपको बताया था कि तीन याद रख लेना क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछता है वो कि कौन सा नहीं है। फिर कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए, मैंने आप कमेंट बॉक्स में इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं कि एंड्योरेंस क्या होता है, उसके टाइप्स और वेज बताने हैं ना, सिर्फ आपको क्या है वो बताना है, एक्सप्लेन नहीं, मतलब डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करना। अगर दो मार्क में आता है तो, फाइव मार्क में आता है तो आपको सबको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। देन इसके बाद एक एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है कि स्ट्रेंथ क्या होता है, कैसे उसको डेवलप किया जाता है, तो उसको भी आप अटेम्प्ट करना कमेंट बॉक्स के अंदर। तो इस वीडियो में इतना ही।
तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो तो जरूर से आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को भी आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।